जे गुरुजी शुकराना गुरुजी सारी संगत को जे गुरुजी आज मैं आप सबसे एक आंटी जी का सत्संग शेयर करने जा रही हूँ उन्होंने मुझे कमेंट्स में अपना सत्संग शेयर किया तो मैंने उनको कहा था कि मैं आज आपका सत्संग जरूर शेयर करूंगी से किसी जानवर या पक्षी को खाना खिला रही है बालकनी करीब 4th या 5th फ्लोर पर रही होगी और उनकी बालकनी पे पेड़ भी पहुँच रहे थे जहां पे वो खाना खिला रही थी पर आंटी जी काफी नीचे जुकी थी और बाकनी से गिर पड़ी और संगत जी ने देखते ही जैगुरूजी जैगुरूजी बोला बस ये बोलते ही वो आंटी जी वापस बालकनी पे पहुँच गई और साथ में उनके लेफ्ट में उन्होंने गुरूजी बेठे हुए देखे वो संगत जी एकडम नीचे से ये सीन देख रही थी गुरु जी ने पंजाबी में बोला पुत्तर अपने जनम दा समय नोट कर ये साड़े साथ है संगत जी ने पूछा क्या साड़े नो तो गुरु जी ने बोला साड़े साथ संगत जी ने बोला ठीक है गुरु जी जै गुरु जी ऐसा था कि खूप सारे पेड़ पौधे लगे थे सोसाइटी में लेकिन रेक्टेंगुलर शेप में और बाहर उसके टाइल्स लगी थी बैठने के लिए तो गुरु जी ने संगत जी को इंस्ट्रक्ट किया कि सिर्फ इसी एरिया में वॉक करना क्यूंकि संगत जी वॉक करने निकली थी संगत जी ने बोला गुरु जै गुरु जी और संगत जी काफी खुश थी और गुरु जी इन्विजिबल हो गए संगत जी की आँख खुल गई जै गुरु जी बोलते बोलते अब संगत जी आपको बताना चाहती है कि उनकी शादी के लिए घर वाले काफी टाइम से रिष्टा देख रहे हैं जो कि कुंडली की वज़े से काम नहीं बनते उनकी बर्थ टाइम किसी को भी घर पे याद नहीं है कुंडली बनी है पर कुछ आइडिया के टाइम के एकॉर्डिंग कि गैस किया है कि साडेनो होगा या साथ अठारा होगा इग्जैक टाइमिंग्स उनको नहीं पता है गुरुजी उनको सपने में आकर उनका बर्थ टाइम बता कर गए और उन्होंने सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे दिया आंटी जी हम दुआ करते हैं गुरुजी से कि आपको जल्दी से एक अच्छा सा लड़का मिल जाए आपकी कुंडली मिल जाए और आप हमेशा खुश रहें और आपका सत्संग बहुत प्यारा था इसलिए मैंने आपका सत्संग सारी संगत को शेयर किया ताकि सब सुने जै गुरुजी शुकराना गुरुजी आप अपने सत्संग ऐसे ही कमेंट्स में शेयर करते रहा करिए नेक्स जै मैं उन्ही सत्संग को जरूर बोला करूंगी ताकि सब के साथ शेयर हो सके सत्संग शेयर करना और सत्संग पढ़ना या सत्संग सुनना बहुत अच्छा काम होता है जै गुरुजी, शुकराना गुरुजी